गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग? I hope सब बढ़िया होंगे, अपना ध्यान रख रहे होंगे। तो आज है 12 अगस्त और 12 अगस्त को CURRENT AFFAIRS से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन बनते हैं राजस्थान और भारत के, वो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मैं आप सभी के लिए लेके आया हूँ। ठीक है, तो आगे डिस्कस करते हैं। उससे पहले आप सभी को हैप्पी जन्माष्टमी। भगवान श्री कृष्ण की कृपा आप सभी के ऊपर इसी तरह से बने रहे। इस त्यौहार को हर्षोल्लास और बड़े सौहार्द के साथ मनाइए। बस थोड़ा सा ध्यान रखिए क्योंकि अभी कोरोना आउटब्रेक हो रखा है, तो उसका भी ध्यान रखिए और त्यौहार का भी आनंद लीजिए। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। हाल ही में सरकार ने मानव हाथी टकराव पर कौन सा राष्ट्रीय पोर्टल लॉन्च किया है? तो मानव हाथी टकराव पर जो राष्ट्रीय पोर्टल लॉन्च किया गया वो है सुरक्षा। देखो, इसे कोई सुरक्षा भी बोलता है और इसे कोई सुरक्षा भी बोलता है। चाहे आप सुरक्षा के लिए या सुरक्षा के लिए की बात है, ठीक है, या तो आप इसे सुरक्षा कह सकते हैं या सुरक्षा कह सकते हैं, वो सेम बात है। उसमें होता क्या देखो कि केंद्रीय पर्यावरण मंत्री, केंद्रीय जो पर्यावरण मंत्री अपने प्रकाश जावड़ेकर ने मानव हाथी संघर्ष पर राष्ट्रीय पोर्टल लॉन्च किया, जिसे सुरक्षा या सुरक्षा नाम दिया गया। इस पोर्टल का लक्ष्य है वास्तविक समय की जानकारी एकत्रित करना। देखो क्या होता है, एक स्पष्ट बात है कि मंत्री जी ने यह कहा कि देश में हर साल मानव और हाथी के बीच होती है लड़ाइयाँ और कम से कम 500 लोग और 100 हाथी मारे जाते हैं। होता है ये टकराव हाथी और मानव के बीच में होता है, तभी तो हाथी जो है लुप्त प्राय प्राणी की आईयूसीएन की लिस्ट में आ चुका है। ठीक है, हाथियों की संख्या बहुत कम होती जा रही है और आपको पता है कि हाथियों का कितना अवैध शिकार किया जाता है। ठीक है, तो इन सब चीज़ों से निपटने के लिए, ठीक है, इन्होंने ये पोर्टल लॉन्च किया है। मानव हाथी टकराव पर आधारित ये पोर्टल है। ठीक है, इसमें मतलब हाथियों की ट्रैकिंग की जाएगी। इसके अलावा ठीक है, इस संघर्ष को कैसे कम किया जा सकता है, इन सभी के बारे में इस पोर्टल में जानकारी दी जाएगी। देखो, इस राष्ट्रीय पोर्टल को विश्व हाथी दिवस के उत्सव के दौरान लॉन्च किया जाएगा। विश्व हाथी दिवस, देखो विश्व हाथी दिवस मनाया जाता है 12 अगस्त को, यानी कि आज, आज जो है विश्व हाथी दिवस मनाया जाएगा और इसकी पूर्व संध्या पर इन्होंने ये पोर्टल जो है लॉन्च किया है। ये पोर्टल करता क्या है, ये पोर्टल डाटा संग्रहण प्रोटोकॉल, डाटा विजुअलाइजेशन उपकरण, डाटा ट्रांसमिशन पाइपलाइनों को सेट करने में क्या करेगा, मदद करेगा। तो कुल मिला के यूं समझ लीजिए सीधी सरल भाषा में कि ये जो पोर्टल है, ठीक है, वो मानव और हाथी के बीच में जो टकरारे होते हैं, जो संघर्ष होता है, ठीक है, उनको कम करने में मदद करेगा और हाथियों की जो प्रजाति लुप्त हो रही है, ठीक है, उनके संरक्षण में मदद करेगा। तो ये हाथी परियोजना के अंतर्गत चलाया गया। देखो हाथी परियोजना क्या है उसके बारे में मैं आपको बता देता हूँ। हाथी परियोजना है वो उन्नीस सौ बानवे में शुरू की गई थी पर्यावरण और वन मंत्रालय द्वारा। ठीक है, क्यों की गई थी? इस परियोजना का उद्देश्य है वन जीव प्रबंधन को वित्तीय और तकनीकी सहायता प्रदान करना। ठीक है, मतलब जो लोग इसका संरक्षण कर रहे हैं, ठीक है, उनको फाइनेंशियली सपोर्ट करना। ठीक है, वित्तीय यानी फाइनेंशियली होती है, तकनीकी यानी टेक्नोलॉजिकली होती है, ताकि तकनीक भी दे सके। तो तकनीकी जो सहायता है वो इस पोर्टल ने दी है अपन को।
तो ये कहता है कि देखो ये प्राकृतिक निवास स्थानों में हाथी आबादी का दीर्घकालिक अस्तित्व क्या करता है, सुनिश्चित करता है कि अगर जो हाथी है जो जहाँ पर रह रहे हैं वो वहाँ पर काफ़ी टाइम तक बने रहे, यूं नहीं है कि मनुष्य जाए उनके प्राकृतिक आवास को नष्ट कर दे अपनी बिल्डिंगें बनाने के चक्कर में, ठीक है, उनके घरों को वो उजाड़ता जाए, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। तो ये परियोजना क्या करती है, हाथियों के प्रबंध में अनुसंधान और पशु चिकित्सा देखभाल करने में स्थानीय लोगों के बीच संरक्षण का समर्थन करती है। देखो ये जो एशियाई हाथी हैं वो वैसे भी आईयूसीएन की रेड लिस्ट में आ चुके हैं, लुप्त प्राय के रूप में, मतलब खत्म हो रहे हैं। अब यूं देखिए कि भारत को छोड़कर अधिकांश एशियाई देशों ने निवास और शिकार के नुकसान के कारण हाथियों की आबादी खत्म ही कर दी है। करीबन यूं समझ लीजिए कि अब सिर्फ पचास हजार से साठ हजार ही हाथी बचे हैं और उसमें से भी साठ परसेंट अपने भारत के अंदर है, ठीक है। तो हम नहीं चाहते कि भारत में, ठीक है, ये जो एशियाई हाथी हैं वो ख़त्म हो जाएं, इसीलिए इस पोर्टल को चलाया जा रहा है, हाथी परियोजना के हाथी परियोजना को संबल प्रदान किया जा रहा है इस पोर्टल के माध्यम से, ठीक है। तो सीधे शब्दों में समझ लीजिए कि किसने यूज़ किया था ये, ये लॉन्च किया अपने पास में पर्यावरण मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने। कब लॉन्च किया था? बारह अगस्त हाथी दिवस के उपलक्ष्य में लॉन्च किया गया है और पोर्टल का नाम क्या है? सुरक्षा। इतनी बातें अपने याद रखेंगे। आईयूसीएन के बारे में बात कर लेते हैं। आईयूसीएन होता है International Union for Conservation of Nature, ठीक है। इसकी स्थापना हुई थी पाँच अक्टूबर उन्नीस सौ अड़तालीस को फ्रांस में। अभी जो इसका मुख्यालय है वो ग्लैंड स्विट्जरलैंड में है। संस्थापक है इसके ग्रेटेल एंगुलियर और सीईओ इसकी जूलियन हक्सले। मोटो जो आदर्श वाक्य जो होता है उसका क्या होता है? United for life and livelihoods, united for life and livelihoods. तो इतनी बातें अपन आईयूसीएन के बारे में याद रखेंगे। आगे चलते हैं। हाल ही में किसने national infrastructure pipeline NIP online dashboard launch किया है? तो एनआईपी डैशबोर्ड जो लॉन्च किया है वो लॉन्च किया है निर्मला सीतारमण जी ने। देखो निर्मला सीतारमण कौन है? केंद्रीय वित्त और कॉरपोरेट कार्य मंत्री निर्मला सीतारमण द्वारा राष्ट्रीय अवसंरचना पाइपलाइन ऑनलाइन डैशबोर्ड का उद्घाटन किया गया है। ये होता क्या देखो, एनआईपी नए भारत में बुनियादी ढांचा परियोजनाओं की जानकारी के लिए सभी हितधारकों के लिए वन स्टॉप समाधान के रूप में काम करेगा। देखो मैं आपको एक सीधी सी बात समझाता हूँ, ठीक है, ज़्यादा कंफ्यूज नहीं होता है, इतने बड़े बड़े टेक्निकल वर्ड्स हैं कि क्या है ये एनआईपी एनआईपी, तो यूँ समझ लो। देखो मान लो कोई बाहर की विदेश की कंपनी है और वो चाहती है भारत में पैसा लगाना, ठीक है, कोई भारत बाहर बैठा है विदेश में, वो चाहता है कि मैं अपना पैसा किसी भारत की कंपनी में लगाऊं, तो उसको पता तो होना चाहिए ना कि भाई भारत में कौन कौन से प्रोजेक्ट काम कर रहे हैं, ठीक है। अच्छा कि उसको पता, उसको कैसे पता चलेगा कि भाई ये प्रोजेक्ट है इसमें मैं अपना पैसा लगा सकता हूँ, इस स्टेट में ये प्रोजेक्ट चल रहा है, इस राज्य में ये चीज़ चल रही है, वो कैसे पता लगेगा? तो वो जो जानकारियाँ हैं वो इस पोर्टल पे डाली जाती है। आप जब इस पोर्टल पर डालो, आप काम करना, ये जो पोर्टल है वो होस्ट करता है, देखो ये पोर्टल होस्ट करता है भारत निवेश ग्रिड आईआईजी। आईआईजी जब आप लिख के वेबसाइट पर जाओगे तो आपको क्या दिखेगी, खूब सारे जानकारी मिल जाएगी कि इस राज्य में ये प्रोजेक्ट चल रहा है, आप इसमें निवेश कर सकते हो। देखो National infrastructure pipeline online dashboard परियोजनाओं की तैयारी में सुधार, निवेश और बुनियादी ढांचे में आकर्षित करेगा। क्या आकर्षित करेगा अपने पास में? विदेशी निवेश को, घरेलू और विदेशी दोनों निवेश को आकर्षित करेगा। मतलब इस पोर्टल पे सीधी भाषा में यूं समझ लो कि इस पोर्टल पे जाकर के आप ये पता लगा सकते हो कि कौन से राज्य में कौन सी परियोजना चल रही है और आपको कहाँ पैसा निवेश करना चाहिए। तो ये क्या क्या करता है, ये जो पोर्टल है वो क्या करेगा, निवेश के अवसरों के बारे में जानकारी प्रदान करेगा और दोनों के आर्थिक के साथ साथ सामाजिक बुनियादी ढांचा परियोजनाओं को भी कवर करेगा। मतलब यूं नहीं है कि आपके पास में सिर्फ इसमें आर्थिक परियोजनाएं, कुछ सामाजिक परियोजनाएं भी चल रही है अपने पास में, ठीक है, कि भाई हम समाज के उत्थान में काम कर रहे हैं, आप इसमें भी निवेश कर सकते हैं। तो जैसी भी परियोजना हो, चाहे वो समाज के उत्थान की परियोजना हो, चाहे वो देश को विकसित करने की परियोजना हो, चाहे अलग अलग जगह कोई डैम बनाना हो, कोई हॉस्पिटल बनानी हो, चाहे कुछ भी बनाना हो, ऐसी कोई भी परियोजना हो, उसके बारे में सारी जानकारी आपको इस पोर्टल के तहत मिल जाएगी। तो इस पोर्टल का जो उद्घाटन किया है वो किसने किया है? निर्मला सीतारमण ने किया। इतनी बातें अपन याद रखेंगे। आगे बढ़ते हैं कि हाल ही में किस देश में माउंट सिनाबुंग ज्वालामुखी में विस्फोट हुआ है। माउंट सिनाबुंग, तो माउंट सिनाबुंग जो है वो है इंडोनेशिया में। देखो इंडोनेशिया के माउंट सिनाबुंग ज्वालामुखी में पुनः विस्फोट हो गया। पुनः ये सक्रिय ज्वालामुखी है, ये ज्वालामुखी 400 साल तक निष्क्रिय रहा था, लेकिन अभी हाल ही में 2010 और 2014 में इसमें विस्फोट हुआ था। तो जो 2010 में हुआ, 2014 में हुआ, अब 2020 में इसमें फिर से विस्फोट हो चुका है। ठीक है, ये जो है देखो ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये बात ध्यान रख लेना। ये ज्वालामुखी कहाँ स्थित है? ये स्थित है पैसिफिक रिंग ऑफ फायर पर। पैसिफिक रिंग ऑफ फायर क्या होता है? पैसिफिक रिंग ऑफ फायर मतलब यूं समझ लिए एक ऐसी जगह है जिसमें 120 से अधिक सक्रिय ज्वालामुखी है। ठीक है, एक ऐसी जगह है अपने प्रशांत महासागर में जिसमें 120 से अधिक सक्रिय ज्वालामुखी है, ये पैसिफिक रिंग ऑफ फायर में आती है। और माउंट सिनाबुंग कहाँ है? इंडोनेशिया में। इंडोनेशिया में भी कहाँ? उत्तरी सुमात्रा द्वीप में स्थित है। इंडोनेशिया में मुख्यतः जावा और सुमात्रा दो द्वीप है, तो सुमात्रा द्वीप में स्थित है। अभी मैं दिखाऊंगा आपको, देखो ये आप तस्वीर देख रहे हो, ये तस्वीर जो है माउंट सिनाबुंग की है। देखो इसमें विस्फोट हुआ तो किस तरह का कितना धुआं निकल रहा है इसके अंदर से। तो देखो होता क्या है, अपने एक बात और याद रखोगे कि भारत में इस तरह का सिर्फ एक ही ज्वालामुखी है सक्रिय, वो कहाँ स्थित है? बैरन द्वीप। और बैरन द्वीप कहाँ है? अंडमान निकोबार द्वीप समूह में। ठीक है, अंडमान में है बेसिकली वो बैरन द्वीप। तो अभी मैं आपको फोटोज दिखाता हूँ। देखो ये रही फोटोज, ये सिनाबुंग की है माउंटेन की, इसमें देखो विस्फोट हुआ तो कितना धुआं निकल रहा है। और ये देखो एक वीडियो भी देख लीजिए आप इसके साथ में, ये आप देख रहे हो ये क्या है, सारी राख है। ठीक है, जब गैसें निकलती हैं तो वो क्या करती है, जो राख होती है उसको ऊपर धकेल देती है। तो जो वहाँ के निवासी है देखो उन्होंने रिकॉर्ड किया है कि कितनी सारी राख जो है आसमान में आ चुकी है। अब ये राख सोचो किसी के आंखों में जाएगी, किसी के फेफड़ों में जाएगी, ठीक है, खाने पीने की सब्जियों वस्तुओं सब में जाएगी, तो ये कितनी ज़्यादा घातक हो सकता है किसी भी ज्वालामुखी का फटना। ठीक है, ज्वालामुखी का फटना और भी ज़्यादा घातक होता है वैसे लावा की वजह से, लेकिन लावा जो होता है वो क्या करता है, धीरे धीरे चलता है, तो उससे तो लोग बच सकते हैं। ठीक है, लेकिन ये जो राख जो अपने पास में ये पर्यावरण में आ चुकी है, एक तो उसने पर्यावरण को प्रदूषित किया, दूसरा लोगों को ये कितनी बीमारियां देके जाएगा ये भी सोचो। ठीक है, तो आप याद रखेंगे।
आगे चलते हैं, देखो इंडोनेशिया, इंडोनेशिया वर्ल्ड के मैप में कहाँ है? इंडोनेशिया देखो ये जो कंटिनेंट है वो है आपका ऑस्ट्रेलिया, ठीक है, ये है आपका भारत। तो भारत के इस साइड में आएंगे, ऑस्ट्रेलिया के ऊपर देखेंगे जो ये रेड कलर का एरिया दिखा रखा है वो है सारा इंडोनेशिया आपके पास में, ठीक है। तो इंडोनेशिया की जो कैपिटल राजधानी है वो है जकार्ता, करेंसी है इंडोनेशियन रुपया और प्रेसिडेंट है इसके जोको विडोडो। याद रखेंगे प्रेसिडेंट का नाम काफी बार चर्चा में भी रहते हैं ये जोको विडोडो। देखो ये इंडोनेशिया का मैप है, ये जो आपको लाइट ऑरेंज कलर में दिख रहा है ये सारा आपके पास में इंडोनेशिया है। ये पपुआ, ये देखे इस साइड में ये बाली जो है आपके पास में देखो आपको यहाँ मिल जाएगा बाली, एक बहुत फेमस जगह है इंडोनेशिया की, ये रही बाली। इसके अलावा सुमात्रा ये रहा, जावा ये रहा। तो अभी जो मैंने आपको माउंट दिखाया था वो इसी सुमात्रा में स्थित है। तो ये जो है पूरा इंडोनेशिया का मैप है, ठीक है। आगे चलते हैं, हाल ही में किस राज्य द्वारा इंदिरा वन मितान योजना का शुभारंभ किया गया? तो इंदिरा वन मितान योजना को शुभारंभ किया है छत्तीसगढ़ की सरकार ने। क्यों किया है? देखो छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने स्वदेशी लोगों का अंतर्राष्ट्रीय दिवस, अच्छा कब होता है ये स्वदेशी लोगों का अंतर्राष्ट्रीय दिवस? मैंने आपको बताया था कि 9 तारीख को विश्व आदिवासी दिवस मनाया गया है, उसी को ही कहा जाता है स्वदेशी लोगों का अंतर्राष्ट्रीय दिवस। इसकी पूर्व संध्या पर इन्होंने इंदिरा वन मितान योजना के शुभारंभ की घोषणा की और छत्तीसगढ़ के वनवासियों का समर्थन करने और आत्मनिर्भरता हासिल करने के पहले, आपको पता है कि छत्तीसगढ़ में आदिवासी जो हैं वो ज़्यादा रहते हैं, वनवासी आदिवासी वहाँ ज़्यादा रहते हैं, तो उन्हीं के लिए इन्होंने ये योजना शुरू की है इंदिरा वन मितान। ये करेगा क्या? ये योजना जो होगी वो छत्तीसगढ़ के जो अनुसूचित क्षेत्र हैं जहाँ पर ये आदिवासी बहुत ज़्यादा पाए जाते हैं, तो उनके 19 लाख परिवारों को स्वरोजगार के अवसर उत्पन्न कराएगी। मतलब ये जो परियोजना है वहाँ जो आदिवासी रह रहे हैं उन आदिवासियों में से मतलब हर एक परिवार में से करीबन सदस्य छांटे जाएंगे और उनको ये रोजगार प्रदान करने के लिए वह काम कराएगी। यूं नहीं है कि छत्तीसगढ़ की राज्य सरकार ने सिर्फ ये इंदिरा वन मितान योजना ही शुरू की, इसके अलावा भी देखो छत्तीसगढ़ राज्य सरकार ने आदिवासी समुदाय के लिए जीवन को बेहतर बनाने के लिए कई परियोजना शुरू की है, जिसमें से एक परियोजना थी बोधघाट सिंचाई परियोजना। याद रखना है आपको ये बात, बोधघाट सिंचाई परियोजना है वो भी अपने पास में छत्तीसगढ़ की सरकार ने शुरू की थी बस्तर के आदिवासी इलाकों में सिंचाई को बढ़ाने के लिए। बस्तर एक जगह है छत्तीसगढ़ के अंदर, तो सिंचाई बढ़ाने के लिए इंद्रावती नदी पर यह परियोजना शुरू की गई है। तो एक इंपॉर्टेंट पॉइंट आपके पास में यह भी बन गया इसके लिए कि छत्तीसगढ़ की सरकार ने बोधघाट सिंचाई परियोजना शुरू की है, कौन सी नदी पर की है? इंद्रावती नदी पर की है। और क्यों की है? ताकि आदिवासी इलाकों में सिंचाई को बढ़ाया जा सके। इसके अलावा मई 2020 में छत्तीसगढ़ राज्य सरकार ने राजीव गांधी किसान न्याय योजना भी शुरू की थी। तो राजीव गांधी किसान न्याय योजना क्या करेगी? इस योजना का उद्देश्य है राज्य में फसल उत्पादन को प्रोत्साहित करना और किसानों को उनकी उपज का सही मूल्य देना, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा फसलें उगे और जो फसल आपने उगा ली उसका किसानों को सही दाम मिल सके। तो देखो इस एक क्वेश्चन में कितनी सारी परियोजनाएं कवर हो चुकी हैं। पहली इंदिरा वन मितान परियोजना किसने शुरू की? छत्तीसगढ़ ने। छत्तीसगढ़ में किसके मुख्यमंत्री? भूपेश बघेल है, ठीक है। किसके लिए शुरू की है? आदिवासी लोगों के लिए शुरू की है। इसके अलावा और कौन सी परियोजना है? बोधघाट सिंचाई परियोजना है। कौन सी नदी पर स्थित है? इंद्रावती नदी पर स्थित है, ठीक है। किस इलाके में? बस्तर के इलाके में। क्यों है? सिंचाई बढ़ाने के लिए है।
और क्या है, और कौन सी परियोजना है? राजीव गांधी किसान न्याय परियोजना है। उद्देश्य क्या है? फसल उत्पादन को बढ़ाना और किसानों को उनके उत्पादन का सही मूल्य दिलाना। तो ये जो क्वेश्चन है, यूं सोच लीजिए आपके पास में बहुत सारे जो टॉपिक है वो कवर कर लेगा। तो इसकी PDF जो है मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे देता हूं, आप मेरे हर CURRENT AFFAIRS की PDF डाउनलोड किया कीजिए और जो जो पॉइंट इसमें लिखे हुए हैं उन सारों को रिवाइज किया कीजिए। मैं बार बार आपको समझाता हूँ, CURRENT AFFAIRS जो है वो सिर्फ एक दिन का नहीं होता है, वो महीनों का होता है। आपके एग्जामिनेशन में छः महीने, कई कई साल भर का CURRENT AFFAIRS आ जाता है कई कई बार। तो तो आपको यूं नहीं है कि भाई तीन अगस्त का CURRENT AFFAIRS मैंने बना लिया, चार अगस्त का बना लिया और आज तो बारह अगस्त है तो मैं सिर्फ आज का ही CURRENT AFFAIRS पढ़ूंगा, पिछली जो क्लास है वो रिवाइज नहीं करूंगा। आप जितने भी मैं CURRENT AFFAIRS की क्लासें देता हूं उनको बार बार रिवाइज किया कीजिए, PDF को लेकर के उनकी प्रैक्टिस किया कीजिए, तभी आपका करंट तैयार होगा। वरना होगा क्या कि भाई आज मैंने पढ़ाया, आज का तो आपको याद है, लेकिन तीन या चार तारीख को क्या पढ़ाया वो डब्बा गोल है, सब भूल चुके हो। ऐसे नहीं चलता है CURRENT AFFAIRS, ठीक है। आपको डेली रिवाइज करना पड़ेगा CURRENT AFFAIRS के लिए, और ये आज के टाइम की बहुत इंपॉर्टेंट है। हर पेपर में आता है CURRENT AFFAIRS, तो चार पांच नंबर तो आपको दिला के दिलाएगा, और कई कई एग्जामिनेशन तो दस बीस नंबर कवर करा देगा आपके। चलो आगे बढ़ते हैं, छत्तीसगढ़ की बात है तो ये देखो, ये है मैप में छत्तीसगढ़। छत्तीसगढ़ की कैपिटल क्या है? नया रायपुर, ठीक है। और उसका नाम अभी क्या है? अटल नगर। ध्यान रख लेना, अटल नगर और नया रायपुर। तो रायपुर और नया रायपुर दोनों अलग अलग जगह हैं। पुरानी जो राजधानी थी वो रायपुर थी और नया रायपुर है जिसका नाम अटल नगर रखा गया है। और ये ध्यान रखेंगे, ये एक स्मार्ट सिटी है। नया रायपुर कैसी सिटी है? स्मार्ट सिटी है। गवर्नर कौन है? गवर्नर है अनुसुईया उइके, और चीफ मिनिस्टर है भूपेश बघेल। इतनी बातें छत्तीसगढ़ के बारे में याद रखेंगे। आगे चलते हैं। हाल ही में सत्तरवीं एनिवर्सरी ग्रैंड प्रिक्स रेस किस रेसर ने जीती है? तो सत्तरवीं एनिवर्सरी ग्रैंड प्रिक्स रेस जीती है मैक्स वेरस्टेपेन ने। मैक्स वेरस्टेपेन ने ये रेस जीती है। ये इस रेस में पहले नंबर थे, दूसरे नंबर पे आए थे लुइस हैमिल्टन और तीसरे नंबर पे आए थे वाल्टेरी बोटास। देखो रेड बुल के रेसर ही हैं मैक्स वेरस्टेपेन ने सत्तरवीं एनिवर्सरी ग्रैंड प्रिक्स जीती है। इसमें रेसर लुइस हैमिल्टन दूसरे स्थान पर रहे थे और अपने पास में वाल्टेरी बोटास जो है वो तीसरे स्थान पर रहे थे। 2012 के बाद सिल्वरस्टोन पर रेड बुल की ये पहली रेस थी। क्या है ये सिल्वरस्टोन? सिल्वरस्टोन एक तरह का सर्किट है। सर्किट क्या होता है भाई? सर्किट वो जगह होती है जहां पर ये रेसें आयोजित की जाती है। तो सिल्वरस्टोन एक ऐसा सर्किट है जिस पर ये रेस आयोजित की गई थी और 2012 के बाद में इस सर्किट पर रेड बुल की ये पहली जीत है। यूं समझ लो कि इन आठ सालों में पहली बार ये जीती है इस वाले सर्किट के ऊपर। अच्छा, अपने देश भारत में भी एक इस तरह का सर्किट है जिसे बुद्ध इंटरनेशनल सर्किट कहा जाता है। बुद्ध इंटरनेशनल सर्किट ये अपने भारत में स्थित है। किस जगह? यूपी के अंदर। यूपी ग्रेटर नोएडा का जो इलाका है वहां पर ये बुद्ध इंटरनेशनल सर्किट है। एक ही सर्किट है जहां पर इस तरह की रेसें आयोजित हो सकती है भारत में। तो याद रखेंगे भारत में है ऐसा international circuit, Buddh international circuit. और अभी सत्तरवीं एनिवर्सरी ग्रैंड प्रिक्स रेस किसने जीती है? मैक्स वेरस्टेपेन ने। अच्छा, लुइस हैमिल्टन ने भी हाल ही में एक रेस जीती थी, वो कौन सी थी? वो थी ब्रिटिश ग्रैंड प्रिक्स।
ब्रिटिश ग्रैंड प्रिक्स जो हुई थी वो लुइस हैमिल्टन ने जीती थी और ये जो सत्तरवीं एनिवर्सरी हुई है वो किसने जीती है? मैक्स वेरस्टेपेन ने। तो ये देखिए, ये है मैक्स वेरस्टेपेन और किसके ड्राइवर है? ये है रेड बुल के ड्राइवर। अच्छा, ये जो लुइस हैमिल्टन और वाल्टेरी बोटास है ये किसके ड्राइवर है? ये मर्सिडीज के ड्राइवर है, ठीक है। मर्सिडीज, ये दोनों ही मर्सिडीज के हैं और ये रेड बुल के हैं। आगे चलते हैं। हाल ही में कौन सा देश कोविड नाइन्टीन वैक्सीन रजिस्टर करने वाला पहला देश बन गया है? तो फिलहाल रशिया ने कोविड नाइन्टीन वैक्सीन रजिस्टर कर ली है। तो रूस के राष्ट्रपति ने यह घोषणा की कि देश में तैयार की गई स्पुतनिक फाइव, ये याद अच्छे से रखेंगे कि जो वैक्सीन है उसका नाम क्या है, स्पुतनिक फाइव। ये कोविड वैक्सीन बनाई है और इन्होंने पंजीकृत कर लिया, इसको रजिस्टर कर लिया है। ये बनाई किसने? ये रूस के स्वास्थ्य मंत्रालय ने मॉस्को के गोमिया इंस्टीट्यूट द्वारा विकसित दुनिया की पहली कोविड कोविड नाइन्टीन वैक्सीन के लिए नियामक मंजूरी दी है। तो ये बनाई किसने? मॉस्को में एक यूनिवर्सिटी है गोमिया इंस्टीट्यूट, गोमिया इंस्टीट्यूट ने बनाई है ये आपके पास में स्पुतनिक फाइव नाम की ये कोविड वैक्सीन। तो इसके साथ ही रूस जो है कोरोना वायरस वैक्सीन रजिस्टर करने वाला क्या बन गया, पहला देश बन गया। देखो अपन सभी को ये इंतजार था इस कोविड नाइन्टीन वैक्सीन का, ठीक है, कि कब ये कोरोना का कहर खत्म होगा और अपने डेली लाइफ में जा पाएंगे। लेकिन जो है अभी भी रूस कहता है कि ये पूरी तरह से सुरक्षित है और इवन उसकी सुरक्षा को बताने के लिए व्लादिमीर पुतिन की जो बेटी है उन पर इसकी टेस्टिंग भी की जा चुकी है इस वैक्सीन की और सब कुछ सही भी चल रहा है। तो रूस कहता है ये पूरी तरह से सेफ है, लेकिन देश विदेश के वैज्ञानिक कह रहे हैं कि भाई जब वैक्सीन की टेस्टिंग होती है तो उसमें तीन स्टेज आती हैं। आपने दो स्टेजें तो पूरी की, लेकिन ये जो तीसरी स्टेज है वो इतनी जल्दी कैसे खत्म हो गई? तीसरी स्टेज कई कई बार तो सालों लग जाते हैं इस स्टेज को कवर करने के लिए, खत्म करने के लिए, आपने बड़ी जल्दी कर लिया। तो रूस ने तो भाई ये रजिस्टर कर ली, लेकिन कई देश के वैज्ञानिक है उनमें अभी भी ये जो है असमंजस स्थिति बनी हुई है कि ये काम करेगी कि नहीं करेगी, वो तो देखो वक्त बताएगा, अभी अपन कुछ नहीं कह सकते हैं। लेकिन इतना जरूर है कि कोविड नाइन्टीन वैक्सीन रजिस्टर करने वाला जो पहला देश है वो कौन बन चुका है, रशिया बन चुका है। आपको याद रखना है इस वैक्सीन का नाम है स्पुतनिक फाइव, बनाई किसने, मॉस्को के गोमिया इंस्टीट्यूट ने। ये देखिए, ये है मैप में रशिया, रशिया की कैपिटल है मॉस्को, करेंसी है रशियन रूबल, प्रेसिडेंट है व्लादिमीर पुतिन और प्राइम मिनिस्टर है मिखाइल मिशुस्तिन। ठीक है, इतनी बातें रशिया के बारे में याद रखेंगे अपने। हाल ही में किस राज्य सरकार ने यूएस की आईटी फर्म बोस्टन ग्रुप के साथ समझौता किया है? तो अभी आंध्र प्रदेश की राज्य सरकार ने यूएस की एक आईटी फर्म, एक आईटी कंपनी है बोस्टन ग्रुप, उसके साथ में समझौता किया है। क्यों किया है? देखो, बोस्टन समूह ने विशाखापत्तनम में एक आईटी कंपनी स्थापित करने के लिए आंध्र प्रदेश सरकार के साथ समझौता किया है। विशाखापट्टनम, विशाखापट्टनम मैं बता चुका हूं आंध्र प्रदेश की कार्यकारी राजधानी है, तीन राजधानी है उसकी, जिसमें से विशाखापट्टनम जो है कार्यकारी राजधानी है। तो एक अमेरिका की ये जो फर्म है बोस्टन ग्रुप, ये आई ये चाहती है कि विशाखापट्टनम में एक आईटी कंपनी स्थापित हो जाए। तो भाई आंध्र प्रदेश की सरकार को लगा कि भाई अपने पास में अगर यहाँ कंपनी आती है तो अपने लोगों को रोजगार मिलेगा, तो इन्होंने इन क्या कर लिया, एक समझौता कर लिया। तो होगा क्या, इससे 250 से अधिक नौकरियों के अवसर पैदा होंगे। और इस सेंटर में होगा क्या, इस सेंटर में आपको artificial intelligence, machine learning, cyber सुरक्षा, मानव संसाधन जैसी उन्नत तकनीकों का लाभ उठाया जाएगा। तो ये सेंटर स्थापित किया जाएगा, 250 से अधिक नौकरियों के अवसर अपने पास में स्थापित हो जाएंगे इस आंध्र प्रदेश के कर्मचारियों के लिए। तो इसके लिए बोस्टन ग्रुप के साथ समझौता किसने किया, आंध्र प्रदेश की सरकार ने। तो ये है मैप में आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश की राजधानी है अमरावती, लेकिन अमरावती जो है विधायी राजधानी है। मैं आपको कह चुका हूँ आंध्र प्रदेश हमारे देश का पहला ऐसा राज्य है जिसकी तीन राजधानी है। तो अमरावती तो हो गई विधायी राजधानी। इसके अलावा फिर है अपने पास में विशाखापट्टनम। विशाखापट्टनम जो है अपने पास में इसकी कार्यकारी राजधानी, और एक राजधानी और है वो है इसकी कुरनूल। कुरनूल जो है वो इसकी कैसी राजधानी है, वो है इसकी न्यायिक राजधानी। तो आंध्र प्रदेश की तीन राजधानियां हैं। आंध्र प्रदेश के गवर्नर है विश्वभूषण हरिचंदन और चीफ मिनिस्टर है वाई एस जगनमोहन रेड्डी। आंध्र प्रदेश भाषाई आधार पर गठित होने वाला हमारे देश का पहला राज्य था। इसे राइस बोल ऑफ इंडिया कहा जाता है क्योंकि चावल का उत्पादन बहुत ज़्यादा होता है इस राज्य में। और जो कुचिपुड़ी नृत्य है वो एग्जाम में पूछा जाए कि किस राज्य से संबंधित है कुचिपुड़ी, तो वो आंध्र प्रदेश से संबंधित है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। हाल ही में किस खिलाड़ी को आईसीसी एम्पायरों के एलीट पैनल में शामिल किया गया है? तो अभी के एन अनंथा पद्मनाभन, के एन अनंथा पद्मनाभन को आईसीसी एम्पायरों की एलीट पैनल में शामिल कर लिया गया। देखो, भारतीय एम्पायर नितिन मेनन ये पहले शामिल हुए थे, उसके बाद में अब के एन अनंथा पद्मनाभन को आईसीसी के अंतर्राष्ट्रीय एम्पायरों के पैनल में क्या कर लिया गया है, शामिल कर लिया गया है। तो ये जो अंतर्राष्ट्रीय एम्पायर होते हैं ये क्या कर पाते हैं, ये जो इंटरनेशनल मैच होते हैं जैसे ट्वेंटी ट्वेंटी हुआ, वर्ल्ड कप हुआ, इनमें एम्पायरिंग कर पाते हैं। अब तक जो ये के एन अनंथा पद्मनाभन थे ये इंटरनेशनल में एम्पायरिंग नहीं कर पा रहे थे। असल में ये खुद काफ़ी क्रिकेटर रह चुके हैं। अनंथा पद्मनाभन ने केरल के लिए 105 फर्स्ट क्लास और चौपन लिस्ट ए गेम्स खेले हैं। इसमें इन्होंने तीन सौ चौवालीस सौ सत्तासी विकेट लिए हैं, ये लेग स्पिनर थे। इसके अलावा इनके नाम तीन प्रथम श्रेणी शतक और आठ अर्धशतक भी है। तो ये केरल के लिए खेल चुके हैं, ये पूर्व केरल के स्पिनर रह चुके हैं। ठीक है, और इसके अलावा इनके जो साथी थे सी शमसुद्दीन, अनिल चौधरी, वीरेंद्र शर्मा, ये पहले से ही क्या है इंटरनेशनल पैनल में है और अब ये भी क्या हो चुके हैं, इंटरनेशनल पैनल में आ चुके हैं। तो अब तक तो ये छोटे मोटे मैचों में अंपायरिंग करते थे, ठीक है। इसके अलावा अब जो ये बड़े मैचों में, इंटरनेशनल मैचों में अंपायरिंग करेंगे, T twenty, one day, test, इन सब में ये अब, अब अंपायरिंग कर पाएंगे। तो ये है के एन अनंता पद्मनाभन। आगे बढ़ते हैं, आईसीसी के बारे में जान लेते हैं। आईसीसी जो है अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद, उसका मुख्यालय है दुबई में। स्थापना हुई थी 15 जून 1909 को। सीईओ है मनु साहनी, चेयरमैन है इमरान ख्वाजा और मोटो लक्ष्य क्या है इसका क्रिकेट फॉर गुड। तो इतनी बातें आईसीसी के लिए याद रखेंगे अपने। आगे बढ़ते हैं, हाल ही में अलेक्जेंडर लुकाशेंको ने किस देश के राष्ट्रपति का चुनाव छठी बार जीता? छठी बार चुनाव जीतना अपने आप में बड़ी बात है। तो अलेक्जेंडर लुकाशेंको ने अभी बेलारूस के राष्ट्रपति का चुनाव जीता है छठी बार। तो बेलारूस के राष्ट्रपति अलेक्जेंडर लुकाशेंको ने बेलारूस के राष्ट्रपति चुनाव में 80.23 फीसदी वोट हासिल कर लिए, लगभग 80% वोट उन्होंने हासिल कर लिए थे। और इनके सामने थे पहले अंग्रेजी शिक्षक थे ये स्वेतलाना तनोस्काया, इनको केवल सिर्फ 9.9 प्रतिशत ही वोट मिल पाए। तो यूं देखिए कि इनके जो मुख्य प्रतिद्वंदी थे उनको सिर्फ 9.9% वोट मिले और इनको मिले हैं करीबन 80.23 फीसदी वोट। तो ये बेलारूस के छठी बार राष्ट्रपति चुने गए हैं। तो ये हैं देखो अलेक्जेंड्रो लुकाशेंको, अलेक्जेंडर लुकाशेंको जो है वो ये हैं। बेलारूस की बात कर लेते हैं। बेलारूस देखो ये आपके पास में दिख रहा होगा, ये अफ्रीकन कंटिनेंटल है और ये जो है रूस है। तो रूस के पास में ये जो लाल लाल आपको दिख रहा है ये है बेलारूस। बेलारूस की राजधानी है मिन्स्क, मिन्स्क बोला जाता है इसको। करेंसी है बेलारूसियन रूबल, रूबल देखो रशियन रूबल है रशिया की और बेलारूसियन रूबल है इसकी। और प्रेसिडेंट अभी हाल ही में बनाए अलेक्जेंडर लुकाशेंको। तो याद रखेंगे बेलारूस के बारे में इतनी बातें। हाल ही में किस राज्य में मुख्यमंत्री किसान सहाय योजना नामक एक नई योजना का शुभारंभ किया गया है? अच्छा क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। मुख्यमंत्री किसान सहाय योजना शुरू की है गुजरात सरकार ने। अच्छा क्या है ये? गुजरात सरकार ने मुख्यमंत्री किसान सहाय योजना नामक नई योजना शुरू की। इसके अतिरिक्त, इसके मतलब इसमें होगा क्या? सूखा, ज्यादा बारिश, बेमौसम बारिश, कम बारिश, इसके कारण अगर किसी भी तरह से किसी किसान की फसल खराब होती है तो उसको मुआवजा मिल जाएगा और उसको कोई प्रीमियम नहीं देना पड़ेगा। देखो किसान क्या कराते हैं, बीमा कराते हैं। तो बीमा में क्या होता है कि भाई उनको प्रीमियम चुकाना पड़ता है कि हम ये आपको रकम चुकाएंगे और जैसे ही कोई फसल खराब हो जाती है तो हमको इसका कवर मिलना चाहिए, मुआवजा मिलना चाहिए, ठीक है। लेकिन ये जो योजना है मुख्यमंत्री किसान सहाय योजना, इसमें किसी तरह का कोई प्रीमियम नहीं है, कुछ नहीं जमा कराना आपको, ठीक है। अगर कोई किसान है जिसकी गुजरात में सूखे, बारिश आदि की वजह से फसल खराब हुई है तो उसको मुआवजा मिल जाएगा बिना किसी प्रीमियम के, ठीक है। देखो एक योजना पहले से ही चल रही है प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना, लेकिन इसमें क्या होता है, प्रीमियम जमा कराना पड़ता है। तो गुजरात सरकार ने क्या किया है, केवल 2020 के लिए, ध्यान रख लेना योजना सिर्फ 2020 के लिए है, केवल 2020 के लिए ये प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना की जगह ये वाली योजना शुरू कर दी, क्योंकि इसमें तो भाई प्रीमियम जमा कराना पड़ता। मुख्यमंत्री किसान सहाय योजना में कोई प्रीमियम नहीं है, आपको मुआवजा मिल जाएगा। तो करीबन इससे जो छप्पन लाख किसान हैं गुजरात के अंदर, उन सभी को फायदा होगा इस मुख्यमंत्री किसान सहाय परियोजना की वजह से, ठीक है, याद रखेंगे इस बात को। आगे चलते ये है मैप में गुजरात। गुजरात की राजधानी है गांधीनगर, गवर्नर है आचार्य देवव्रत और चीफ मिनिस्टर है विजय रूपाणी। डांस फॉर्म, इसकी जो डांस है वो क्या है, गरबा। गरबा जो है अपने पास में गुजरात का फेमस है।
हाल ही में हुबली में रेल संग्रहालय का उद्घाटन हुआ है, ये किस राज्य में स्थित है? हुबली में रेल संग्रहालय का उद्घाटन हुआ, ये स्थित है आपके पास कर्नाटक में। देखो 9 अगस्त 2020 को रेल और वाणिज्य और उद्योग मंत्री श्री पीयूष गोयल, हमारे रेल मंत्री है पीयूष गोयल, इन्होंने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से हुबली में रेलवे संग्रहालय समर्पित किया। ये रेल संग्रहालय जो है उत्तर कर्नाटक का, ध्यान रख लेना, उत्तर कर्नाटक का पहला है, कर्नाटक का पहला नहीं है, उत्तर कर्नाटक का पहला है। कर्नाटक में एक रेल संग्रहालय पहले से ही है और वो कहाँ स्थित है? वो मैसूर में ऑलरेडी स्थित है। तो ये जो रेल संग्रहालय है उत्तर कर्नाटक का अपनी तरह का पहला है और मैसूर में इससे पहले एक रेल संग्रहालय और बना जा चुका है। तो इस तरह से कर्नाटक में दो रेल संग्रहालय हो गए। तो इस रेल संग्रहालय का उद्देश्य क्या है? रेलवे की विभिन्न शाखाओं की शानदार विरासत को संरक्षित और चित्रित करना। तो ये देखिए, ये कुछ संग्रहालय की आपके पास में पिक्चर है। ये कर्नाटक रेल संग्रहालय, इस तरह की काफी शानदार रेल संग्रहालय उन्होंने बना रखा है। तो याद रखेंगे ये कहाँ अपने पास में हुबली में हुआ है और हुबली किस जगह स्थित है? कर्नाटक में। किस जगह? उत्तर कर्नाटक में। तो मैप में देखिए ये है कर्नाटक, कर्नाटक की राजधानी है बेंगलोर, कर्नाटक के गवर्नर है वजुभाई वाला और चीफ मिनिस्टर है बी एस येदियुरप्पा। और यक्षगान एक डांस फॉर्म होती है यक्षगान, ये कहाँ की इंपॉर्टेंट है आपके पास में? कर्नाटक की इंपॉर्टेंट है। तो जो यक्षगान नाम का जो डांस होता है वो कर्नाटक का है। हाल ही में मशहूर राहत इंदौरी का निधन हो गया। वो प्रसिद्ध क्या थे? वो प्रसिद्ध थे शायर। तो राहत इंदौरी साहब जो थे वो एक प्रसिद्ध शायर थे जिनका हाल ही में अभी निधन हुआ था। ये कोरोना संक्रमित भी पाए गए थे, लेकिन उन्हें अभी जस्ट निमोनिया भी होता है, इसके अलावा दो हार्ट अटैक आ चुके थे, इसकी वजह से इनका निधन हो चुका है 11 अगस्त 2020 को। तो ये थे प्रसिद्ध शायर। आगे चलते हैं। हाल ही में भारतीय सशस्त्र बलों ने किस प्रोजेक्ट को पुनर्जीवित किया? तो भारतीय सशस्त्र बलों ने एक प्रोजेक्ट है प्रोजेक्ट चीता, इसको वापस पुनर्जीवित किया है। देखो क्या है ये प्रोजेक्ट चीता। भारतीय सशस्त्र बलों ने चीन के साथ तनाव के चलते प्रोजेक्ट चीता को पुनर्जीवित करने का फैसला किया। काफी टाइम से ये परियोजना जो पेंडिंग पड़ी थी, तो अब इस योजना में 3500 करोड़ रुपए लगाए जाएंगे और वापस इसको पुनर्जीवित किया जाएगा। अच्छा, होगा क्या इस योजना में? देखो अपने पास में इजराइल से खरीदा हुआ एक ड्रोन है, यूएवी जिसे कहते हैं अनआर्म्ड मैन व्हीकल। देखो इस तरह का ये एक ड्रोन है, इसे हेरोन ड्रोन कहा जाता है। इसमें क्या करेंगे, फिलहाल इस ड्रोन में क्या लगा हुआ है, रेडार लगा हुआ है और सब कुछ चीजें लगी हुई है, ठीक है। पर इस ड्रोन में अब जो है हम लेजर गाइडेड बम लगाएंगे, हवा से लॉन्च की जाने वाली टैंक रोधी मिसाइल लगाई जाएगी और इस ड्रोन को क्या किया जाएगा, अपग्रेड किया जाएगा। और ऐसे कितने ड्रोन को अपग्रेड किया जाएगा, करीबन ऐसे 90 ड्रोन है जिनको अपग्रेड किया जाएगा। तो ये जो ड्रोन है वो भारतीय बेड़े में मुख्य रूप से इसराइल के उपकरण है, ये हेरोन्स है। इन्हें भारतीय वायुसेना और जो थल सेना इनको दोनों में तैनात किया है। अब तक ये जो ड्रोन है एयरफोर्स में भी काम कर रहे हैं और भारतीय आर्मी में भी काम कर रहे हैं। ये वर्तमान में कहाँ लगे हुए हैं, ये लद्दाख और चीन के आसपास इनको तैनात किया जाता है उनकी सीमाओं की निगरानी के लिए। और अब हम क्या करेंगे, प्रोजेक्ट चीता के अंतर्गत ये जो ड्रोन है आपके पास में, इसमें हम लेजर गाइडेड मिसाइलें, बम वम सब लगा देंगे। तो ये है हेरोन।
ये इसराइल ने बनाया है, ठीक है। ये यूएवी है। यूएवी क्या होता है? ये यूएवी होता है unarmed man vehicle, unarmed man vehicle, ठीक है। यूएवी होता है unmanned aerial vehicle, unmanned aerial vehicle जो होता है उसे यूएवी कहते हैं। तो यूएवी जो होता है ये मानव रहित होता है, ये इसराइल में बनाया गया है और एक मध्यम ऊंचाई वाला यूएवी है, मतलब हवा में ठीक ठाक ऊंचाई पर उड़ सकता है, ज़्यादा ऊंचाई पर नहीं जा सकता। अगर संपर्क टूट जाता है तो वापस अपने बेस पर भी लौट सकता है, ढाई सौ ग्राम का वजन उठा सकता है। इसमें thermographic camera, airborne ground surveillance light और रडार सिस्टम है। तो इतनी चीज़ें तो इसमें पहले से ही थी, लेकिन अब क्या किया गया है, ये जो प्रोजेक्ट चीता है इसके तहत इसमें जो है, इसमें लेजर गाइडेड मिसाइल है, बम वम सब लगाए जाएंगे, क्योंकि आपको पता है बॉर्डर पर टेंशन बहुत ज़्यादा बढ़ रही है। तो याद रखेंगे ये जो क्वेश्चन है आपका UPSC पर्सपेक्टिव से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, चाहे UPSC हो आरपीएससी हो, सिविल सर्विसेज के हिसाब से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। आगे चलते हैं। देखो जब बात सेनाओं की हो रहे हैं तो चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ, तीनों सेनाओं का जो चीफ होता है वो है हमारे जनरल बिपिन रावत। उसके अलावा चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जो थल सेना है उसके अध्यक्ष कौन है? General Manoj Mukund Naravane. Chief of air staff जो वायु सेना है उसके प्रमुख कौन है? Air chief marshal Rakesh Kumar Singh Bhadauria. और जो चीफ ऑफ नेवल स्टाफ जो अपने पास में नेवी है उसके चीफ कौन है? एडमिरल करमबीर सिंह। तो इतनी बातें अपने ये याद रखेंगे कि हमारे जो सभी थल सेना, जल सेना, वायु सेना, इन सभी के जो चीफ है उनके नाम क्या क्या है। आगे बढ़ते हैं। शहरी विकास एवं आवासन मंत्रालय की रिपोर्ट में स्वच्छता सर्वे 2020 में राजस्थान का कौन सा जिला पहले स्थान पर रहा है? तो ये जो स्वच्छता सर्वे 2020 किया गया इसमें राजस्थान का जो जोधपुर है वो सबसे स्वच्छ शहर घोषित किया गया है। तो जोधपुर ने प्रदेश में पहला और देश में उनतीसवां स्थान प्राप्त किया है। तो 10 लाख की आबादी के तीन शहरों जोधपुर, जयपुर और अपने पास में कोटा जो है, ये तीन जो है स्वच्छता सर्वे में ऊपर रहे हैं। जोधपुर है आपके पास पहले स्थान पर, जयपुर है दूसरे स्थान पर और कोटा जो है वो रहा है आपके पास में तीसरे स्थान पर। तो याद रखेंगे इस बात को कि जोधपुर है नंबर एक पर रहा है। तो बात राजस्थान की है, यह है मैप में राजस्थान, राजधानी है जयपुर, गवर्नर है कलराज मिश्र और चीफ मिनिस्टर है अशोक गहलोत। स्थापना कब हुई? 1 नवंबर 1956 को हुई थी राजस्थान की स्थापना। राजकीय वृक्ष है खेजड़ी, राजकीय पुष्प है रोहिड़ा, राजकीय पक्षी है गोडावण, राजकीय पशु है चिंकारा। इसके अलावा सरिस्का टाइगर रिजर्व और केवलादेव घना पक्षी अभ्यारण्य ये राजस्थान के फेमस हैं। तो इतनी बातें राजस्थान के बारे में याद रखेंगे। मैं बार बार आपको ये चीज़ें रिवाइज कराता हूँ जब भी राजस्थान की बात होती है, ताकि आपको ये चीज़ याद रह जाए। आगे बढ़ते हैं। अयोध्या में सरयू नदी के किनारे सबसे बड़ी भगवान राम की मूर्ति का निर्माण करने में राजस्थान के मातूराम वर्मा और नरेश कुमार वर्मा का संबंध राजस्थान के किस जिले से है? देखो अयोध्या में आपको पता है अभी हाल ही में राम मंदिर की नींव रखी गई है और यहाँ पर ही सबसे बड़ी भगवान राम की मूर्ति बनाई जाएगी। और वो कौन बनाएंगे? वो मूर्तिकार है अपने राजस्थान के फेमस मातूराम वर्मा और उनके पुत्र हैं नरेश कुमार वर्मा। इनका संबंध है राजस्थान के झुंझुनू जिले से।
तो अभी अयोध्या में दो सौ इक्यावन मीटर लंबी श्री राम की मूर्ति बनाई जाएगी और इनका निर्माण करेंगे मातूराम वर्मा और उनके पुत्र नरेश वर्मा। तो झुंझुनू के पिलानी कस्बे से इन ये दोनों जो है संबंधित है, मातूराम वर्मा और नरेश कुमार वर्मा। तो ये देखिए, ये है मातूराम वर्मा और तकरीबन इस तरह की, फिक्स नहीं है, लगभग इस तरह का अपने पास में कह सकते हैं श्री राम की दो सौ इक्यावन मीटर ऊंची प्रतिमा बनाई जाएगी। ये अब तक की भारत में क्या सबसे ऊंची, ठीक है, विश्व में भी कह सकते हो सबसे ऊंची अपने पास में प्रतिमा होगी, दो सौ इक्यावन मीटर की प्रतिमा सबसे ऊंची प्रतिमा होगी, ठीक है। जो सरदार पटेल जो स्टैचू ऑफ यूनिटी बनाया गया है वो भी एक सौ बयासी मीटर का है सिर्फ, ये तो दो सौ इक्यावन मीटर की, तो सबसे ऊंची प्रतिमा बनाई जाएगी श्री राम की अयोध्या में सरयू नदी के किनारे। तो कल मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था थेंजोवल गोल्फ रिजॉर्ट का उद्घाटन किस राज्य में किया गया है, तो वो किया गया था मिजोरम में। अपने पास में मिजोरम में थेंजोवल गोल्फ रिजॉर्ट का क्या गया उद्घाटन किया गया था। एक सौ पाँच एकड़ में फैला है पूरा का पूरा ये अपने पास में, ठीक है, जिसमें पिचहत्तर एकड़ का अपने पास में क्या है प्लेइंग एरिया है। तो इस राज्य का पहला क्या है गोल्फ रिजॉर्ट है। आगे चलते हैं, आज के लिए आपका क्वेश्चन है कि हाल ही में भारत के किस राज्य में खादी और ग्रामोद्योग आयोग द्वारा रेशम प्रशिक्षण सह उत्पादन केंद्र खोला जाएगा, मतलब प्रशिक्षण भी देंगे और उत्पादन भी करेंगे, तो किस राज्य में खोला जाएगा? राजस्थान, अरुणाचल प्रदेश, असम या सिक्किम, या आपको मुझे बताना है और थोड़ी सी रिसर्च भी करनी है। मैंने कल इसमें आपको बताया था कि चलो ये खोला तो जाएगा लेकिन किस रेशम का उत्पादन करेगा, रेशम की भी तो कई किस्में होती है ना, तो किस राज्य में खोला जाएगा और किस रेशम का उत्पादन करेगा वो भी आपको बताना है, क्योंकि जितना ज़्यादा आप इसके बारे में रिसर्च करेंगे उतनी ज़्यादा चीज़ें आपको याद रहेगी। तो आज के लिए अपने CURRENT AFFAIRS का सेशन यहीं तक रखते हैं। Thank you and have a good day.